नमस्कार, मैं हूँ कुमार गजेंद्र। JANPATH ऑन द स्पॉट में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है, जहाँ आप हमें सुन सकते हैं। कहावत है कि कभी-कभी जो आदमी बिना धरातल के ऊंचाई पर पहुँच जाता है, वो जब गिरता है तो चकनाचूर हो जाता है। यानी कि अरविंद kejriwal के बारे में भी यही कहावत चरितार्थ हुई है कि जिसका कोई धरातल नहीं था, जो झूठ, छल, कपट, बेईमानी, नीचता, इन सब कारणों के कारण, इन झूठ के कारण एक ऊंचाई पर पहुँच गया था। शीर्ष जो स्थान है दिल्ली के मुख्यमंत्री का सिंहासन, वहाँ तक पहुँच गया। लेकिन जब वो उस पर बैठा तो उसकी कलई खुल गई। जी हाँ, लेकिन अब धीरे-धीरे करके अरविंद kejriwal की सारी जो धुंध थी वह फैलाई हुई वो वो छटती जा रही है और एक के बाद एक जिस तरीके से उसके विकेट गिर रहे हैं, सचमुच अरविंद kejriwal को अब रातों को तिहाड़ जेल के अंदर नींद नहीं आ रही होगी। नींद तो उसे वैसे भी नहीं आएगी, क्योंकि जो आदमी 171 करोड़ रुपए का शीश महल बनाकर उसमें रह रहा हो, आप समझिए कि जिस तरीके से कोरोना में जब पूरी दुनिया बंद थी, दिल्ली के लोग एक-एक सांस के लिए तड़प तड़प के मर रहे थे सड़कों पर, उस टाइम पर आपका ये मफलर मैन अरविंद kejriwal अपने लिए 171 करोड़ रुपए का शीश महल बना रहा, बनवा रहा था और उसकी वाइफ, उनकी जो मैडम है सीएम, वो 5 लाख रुपए का कबोर्ड सेलेक्ट कर रही थी। आप ये समझिए कितना घातक रहा होगा वो वक्त। लेकिन अब अरविंद kejriwal का वक्त पूरा हो चुका है, टाइम पूरा हो चुका है और वो अपनी सबसे बड़ी दुर्गति को प्राप्त हो चुका है। तिहाड़ जेल के अंदर बंद है और वहीं पर अब वो बहुत लंबे समय तक सड़ने वाला है। लेकिन एक बड़ी खबर अब और आ रही है उसके बारे में। अरविंद kejriwal का एक और सबसे बड़ा गुर्गा, देखिए आप, सबसे बड़ा गुर्गा उनका निजी सचिव जो प्राइवेट सेक्रेटरी होता है विभव कुमार, आज विजिलेंस, दिल्ली सरकार के विजिलेंस विभाग ने उसे सस्पेंड कर दिया, उसे बर्खास्त कर दिया, उसे हटा दिया, निकाल दिया, निकाल के नौकरी से बाहर फेंक दिया है। ये वही विभव कुमार था जिससे कि अरविंद kejriwal से मिलने के लिए मंत्री मिनिस्टरों को भी इसी विभव कुमार के सामने गिड़गिड़ाना पड़ता था, इसको सर आँखों पर बिठाना पड़ता था, तब कहीं जाकर अरविंद kejriwal से मुलाकात हो पाती थी। बहुत बड़ा नाम था विभव कुमार दिल्ली सरकार के अंदर, दिल्ली सर, पूरी दिल्ली सरकार दहलती थी इससे।
एक एक मैडम है आयुषी और दूसरे हैं विभव कुमार। ये दो लोग सबसे बड़े फुल फ्लैश दिल्ली के, दिल्ली सरकार के अंदर इतना रुतबा kejriwal साहब भी नहीं रखते थे जितना रुतबा दिल्ली सरकार के अंदर ये दोनों रखा करते थे। विभव कुमार, आप समझिए ऐसा कौन सी पढ़ाई करके आए थे जो निजी सचिव बने हुए थे, ऐसी कौन सी खासियत थी इनके अंदर जो ये उनके प्राइवेट सेक्रेटरी थे, गाड़ी यूज करते थे, सरकारी बंगला यूज करते थे, सरकारी सरकारी तनख्वाह लाखों रुपया रिम्बर्स करते थे ये। आप समझिए कितना बड़ा छल कपट, कितना बड़ा जो दिल्ली के टैक्स पेयर का जो पैसा है किस तरीके से अरविंद kejriwal ने लूटा है, भर भर के लूटा है, आपको ये समझ में आ जाना चाहिए। लेकिन ये अब विभव कुमार को निकाल कर बाहर फेंक दिया गया है और ये काम किया है दिल्ली सरकार के ही विजिलेंस विभाग ने। और विजिलेंस विभाग आज के टाइम में किसके पास है ये भी आप समझ लीजिए। वही चंद्रशेखर, वही जो चंद्रशेखर, जो राजशेखर, जो आईएएस अफसर है राजशेखर, जिन जो अरविंद kejriwal के सबसे ज्यादा निशाने पर थे। आपको याद होगा कि जिस वक्त राजशेखर के बारे में थोड़ी सी टिप्पणी की गई थी, उस वक्त जब राजशेखर को निकाल के अरविंद kejriwal ने बाहर कर दिया था, तब सौरभ भारद्वाज के गुर्गों ने राजशेखर के ऑफिस का ताला तोड़कर वहां से बहुत सारी फाइलें चोरी कर ली थी। निकालते हुए बाकायदा सीसीटीवी फुटेज में भी ये पता चला था कि किस तरीके से उनके ऑफिस का ताला तोड़कर बहुत सारी फाइलें निकलवाई गई हैं। तो यही, यही जो राजशेखर हैं अब अरविंद kejriwal पर महंगे पड़ गए हैं। इन्होंने आज अरविंद kejriwal के सबसे खास गुर्गे विभव कुमार को निकालकर बाहर फेंक दिया है। विभव कुमार और जिसके जो बताया गया है बहाना ये है, यानी कि विभव कुमार को क्यों निकाला विजिलेंस विभाग ने, कोई तो रीजन देना पड़ेगा। विजिलेंस विभाग का कहना है कि विभव कुमार के खिलाफ 2007 में एक एफआईआर दर्ज हुई थी। देखिए, हम आपको ये बताते हैं कि आखिर विजिलेंस विभाग ये क्यों कह रहा है, क्यों बताया गया है, कि रीजन क्यों बताना पड़ता है। किसी भी व्यक्ति को जब आप अरविंद kejriwal जो भी मुख्यमंत्री होगा उसके अगर आप स्टाफ में रखेंगे, उनकी एक जांच कराई जाती है। उस जांच रिपोर्ट के आधार पर उसका जो करेक्टर सर्टिफिकेट है वो लिया जाता है, और जो करेक्टर सर्टिफिकेट में जिसमें भी अगर थोड़ा सा भी दाग पाया जाता है उसको नहीं अपॉइंट किया जाता। लेकिन क्योंकि विभव कुमार के खिलाफ 2007 में एक मामला दर्ज हुआ था और इस मामले में विजिलेंस विभाग ने आगे कार्रवाई करते हुए इस एफआईआर पर विभव कुमार को आज निकालकर बाहर फेंक दिया है। ये 2007 में जो एफआईआर दर्ज हुई थी, सरकारी काम में बाधा डालने और शिकायतकर्ता को गाली देने और धमकी देने का आरोप इन पर लगाया गया था। ये जो, ये जो पूरी एफआईआर दर्ज हुई थी 2007 में, ये नोएडा प्राधिकरण में तैनात महेश पाल नामक व्यक्ति ने दायर कराई थी। इसमें आरोप लगाया गया था कि विभव कुमार और तीन अन्य लोगों के साथ मिलकर शिकायतकर्ता एक लोक सेवक को उसके कर्तव्य का पालन करने से रोका और उसे धमकी दी थी। ये 2007 में ये एफआईआर दर्ज हुई थी विभव कुमार के खिलाफ और विभव कुमार तभी से निशाने पर थे। ये सारा मामला चल रहा था, लेकिन क्योंकि अरविंद kejriwal के सबसे खासम खास थे, इसलिए विजिलेंस विभाग या दूसरे किसी भी विभाग की हिम्मत नहीं हुई उनके खिलाफ काम करने की। उल्लेखनीय है कि आबकारी नीति घोटाले मामले में 8 अप्रैल दिन सोमवार को ईडी ने मुख्यमंत्री के निजी सचिव विभव कुमार और आम आदमी पार्टी के विधायक दुर्गेश पाठक को भी तुगलक रोड स्थित मुख्यालय में बुलाकर दोनों से करीब छह घंटे तक पूछताछ की थी। दोनों को बाद में ईडी ने छोड़ दिया था, लेकिन पूछताछ की थी। ये दोनों भी ईडी के निशाने पर हैं। ईडी के एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक दोनों को आबकारी नीति घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में कुछ दिन पहले ही ईडी ने जांच में शामिल होने के लिए सम्मन भेजा था, जिसमें सोमवार को दोनों अपने अपने तय समय पर ईडी मुख्यालय पहुंचे और वहां पर कई घंटों तक इन दोनों को जांच पड़ताल, इन दोनों से पूछताछ की गई। शाम छह बजे विभव को छोड़ दिया गया। इसके बाद दुर्गेश पाठक को भी छोड़ दिया गया। बेहद संवेदनशील मामला होने के कारण पूछताछ संबंधी जानकारी एजेंसी अभी किन्हीं कारणों से साझा नहीं कर रही है, क्योंकि इस मामले में जांच एजेंसी आगे कई नेताओं को अभी गिरफ्तार कर सकती है, जिनमें विभव कुमार का नंबर भी किसी भी वक्त लग सकता है। तो जो विभव कुमार अरविंद kejriwal के लिए बहुत सारे बड़े राजदार थे, वो राज भी अब खुल जाएगा और अब उनके पास किसी तरीके का कोई पद नहीं है। आपको ये भी हम बता देते हैं, अरविंद kejriwal ने जो तिहाड़ जेल में जो नाम दिया है मुलाकातियों में, मुलाकातियों में जो तीन नाम दिए उनमें से एक विभव कुमार का नाम भी है। यानी कि अरविंद kejriwal के लिए ये आदमी इतना इंपॉर्टेंट था कि तिहाड़ जेल में भी उसका नाम लिस्ट में, मुलाकातियों की लिस्ट में अरविंद kejriwal ने नोट कराया है। इसका मतलब ये होता है कि विभव कुमार बहुत बड़ा राजदार है अरविंद kejriwal एंड कंपनी का, और किसी भी वक्त ईडी की टीम इसे दबोच सकती है, क्योंकि यही वो आदमी है जो अरविंद kejriwal के लिए सारी चीजें मैनेज करता था और यही वो आदमी है जिसके जरिए ही अरविंद kejriwal तक पहुंचा जा सकता था।
विभव कुमार अब बहुत जल्दी ईडी के शिकंजे में आएगा, क्योंकि अब उसके पास कोई पद नहीं है जो उसने छल कपट से हासिल किया था। बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी बात है कि आपको हम जो बता रहे हैं, विभव कुमार अब जल्दी ही हो सकता है शराब घोटाले के मामले में बहुत जल्दी वो शिकंजों के पीछे हो, क्योंकि विभव कुमार पर कई एजेंसियों की निगाहें टिकी हैं, क्योंकि यही वो दिल्ली सरकार के आम आदमी पार्टी के अंदर व्यक्ति है जो अरविंद kejriwal का सारे गुनाहों का सबसे बड़ा राजदार है। तो अब विभव कुमार बाहर हैं, अब उनके पास कोई पद नहीं है, कोई सरकारी बंगला नहीं रहेगा, कोई गाड़ी उन्हें नहीं मिलेगी, कोई तवज्जो नहीं मिलेगी और ईडी अलग से दबोच लेगी इस व्यक्ति। बहुत जल्दी ईडी के शिकंजे में होगा विभव कुमार, जो सारे राज उगलेगा। जब ये बोलेगा तो अरविंद kejriwal चुप्पी साधेगा और कुछ नहीं बोल पाएगा। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, इससे हमें बहुत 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 ऊर्जा मिलती है। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। ज्वाइन का बटन दबाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी खबरें अच्छी लगती हों, हम आप तक अच्छी चीज़ें पहुंचा पाते हों, तो आप हमें आर्थिक रूप से मदद भी कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारे जो चैनल का सुपर thanks button है उसे दबाकर आप हमें आर्थिक रूप से मदद भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।